Find the locus of the middle points of portion of the tangents to the circle x square plus y square equal to a square terminated by the coordinate axis। ठीक है, मतलब किसी टेंजेंट का मिड पॉइंट का locus फाइंड करना है जो इस सर्कल पर टेंजेंट है और कोऑर्डिनेट एक्सिस के बीच में लाई कर रहा है। मतलब उस टेंजेंट का एक पॉइंट होगा एक्स एक्सिस पर और एक पॉइंट होगा वाई एक्सिस पर। ठीक है, तो एक हम लोग रफ डायग्राम बना लेते हैं। तो ये हो गया एक्स एक्सिस और ये हो गया वाई एक्सिस, और एक सर्कल होगा जो सर्कल है x square plus y square to a square, मतलब इसका सेंटर है ओरिजिन और रेडियस है ए। ठीक है, तो ये कोई सर्कल बना लिए। इस सर्कल पर एक टेंजेंट है और उस टेंजेंट का मिड पॉइंट का locus फाइंड करना है ना। इस सर्कल पर जो टेंजेंट है वो हम लोग टेंजेंट बना लेते हैं ऐसा कुछ। ये हो गया टेंजेंट, और इस टेंजेंट का जो है उसका एंड पॉइंट होगा एक्स एक्सिस पर और वाई एक्सिस पर। ये पॉइंट हो गया ए, एक पॉइंट हो गया बी। ये सर्कल पर टेंजेंट है इस पॉइंट पर। ठीक है, इसका मिड पॉइंट का locus फाइंड करना, तो इसका जो मिड पॉइंट होगा वो मान लिए एच कॉमा के, जिसका locus फाइंड करना होता है उसको एच कॉमा के मान लिए। और सर्कल का इक्वेशन है x square plus y square equal to a square. ठीक है, तो देखो हम लोग एज्यूम करते हैं तो ए का कोऑर्डिनेट अल्फा कॉमा 0 और जो बी का कोऑर्डिनेट है वो हो जाएगा 0 कॉमा बीटा। ठीक है, तो ए बी का इक्वेशन कितना होगा, equation of A B, A अगर ए इंटरसेप्ट अल्फा है, वो एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट बीटा है, तो इक्वेशन कितना होगा, इक्वेशन होगा x by alpha plus y by beta equal to 1। ठीक है, अब ये जो लाइन है ये सर्कल पर टेंजेंट है, तो सेंटर से परपेंडिकुलर इक्वल टू रेडियस होगा। रेडियस कितना है ए, तो सेंटर कितना है, सेंटर है ओरिजिन 0, 0, तो सेंटर से परपेंडिकुलर इक्वल टू रेडियस होता है ना। तो अगर इसको हम लोग ओ एन लेते हैं ना, तो ओ एन इक्वल टू होगा रेडियस मतलब ए। अब ओ एन कैसे फाइंड करेंगे हम लोग, ओ एन फाइंड करेंगे ओरिजिन से इस लाइन में परपेंडिकुलर, तो -1 बाई मॉड लेते हैं ना, क्योंकि ये -1 इधर आ जाएगा, है ना, इधर आ जाएगा, तो -1 का mod by root under 1 by alpha square plus 1 by beta square, और this equal to होगा रेडियस, जो रेडियस ए है। ठीक है, रेडियस ए है। अब दोनों साइड स्क्वायरिंग करते हैं, जब स्क्वायरिंग करेंगे तो 1 by a square equal to 1 by alpha square plus 1 by beta square, ये होगा 1 by alpha square plus 1 by beta square. ठीक है, अब देखो जब मिड पॉइंट इसका एच कॉमा के है, मिड पॉइंट एच कॉमा के है, तो alpha plus 0 by 2 equal to h होगा, तो alpha by 2 equal to h हो जाएगा। यहाँ से लिख देंगे अल्फा इक्वल टू 2h। ठीक है, और mid point 0 plus beta by 2 equal to k, तो beta by 2 equal to k जब होगा तो बीटा का वैल्यू मिल गया, कितना मिल गया 2k।
अब अल्फा और बीटा का वैल्यू इस इक्वेशन में रख देंगे तो h और k में रिलेशन आ जाएगा। तो 1 by a square equal to होगा 1 बाई अल्फा स्क्वायर, अल्फा मतलब है 2h, तो अल्फा स्क्वायर कितना होगा 4h square होगा, प्लस 1 बाई बीटा स्क्वायर, अब बीटा का वैल्यू 2k है ना, तो 1 बाई 4k square ये होगा। तो इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो 1 by a square equal to होगा, एलसीएम लेते हैं 4h square k square और यहाँ पे हो जाएगा h square plus k square. इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं तो a square of h square plus k square equal to 4h square k square कितना होगा। अब फाइनली locus फाइंड करने के लिए h को x और k को y रखा जाता है, तो locus क्या आ जाएगा, a square into x square plus y square equal to 4x square into y square. ठीक है, ये हो गया locus उस कॉर्ड का मिड पॉइंट का, उस टेंजेंट का मिड पॉइंट का। ओके।